हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने वीवो Y22 आंड्यूट में आप जो है अम्बेंट लाइट एफेक्ट सेटिंग को आपने यूस कैसे कर सकते हैं ठीक है तो चलिए वीडियो को यहापे स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पह पेज ओपन होगा ना ambient light effect का इसमें आपको नीचे यह option दे रखा on screen display इसके सामने बटन है इसे आपको on करना है तो आपको नीचे की side में यह option काफी सारे show हो जाएंगे ठीक है इनने से आपको सिर्फ दो option का use करना है एक तो incoming call और दूसरा notification ठीक है तो incoming call के ठीक सामने आपको बटन दे रखाना है इसे आपको on करना है ठीक है on हो जाएगा अब incoming call के ठीक नीचे आपको यह option highlight होगा light effect for incoming call इस option को tap करना है ठीक है अब यह page open होगा इस page में आपको ने नीचे की side आपको काफी सारे आपको boxes दे रखे है इन boxes में से आपको कोई सी भी light आपको select करनी है ठी mark है तो आप इसे दूसरी भी select कर सकते है ठीक है अब यहाँ पर आपको इसे नीचे apply का बटन जरूर दबाना है ठीक है apply का बटन दबाना है तो अब यह setting कैसे काम करेगी आगर आपके mobile phone पे कोई भी incoming call आएगा तो आपके mobile phone के चार और इस तरीके से light आपकी show होगी incoming call आने आप इस तरीके से आपको बैक पेच के आना है और इनको सामनी आले बटन को actually यहां पर नोट्फिकेशन के ठीक नीचे आपको यहां पर जो एना Light Effect for Notification इस option को सबसे नीचे वाले को टैप करना है अब यहां पर आपको भी जो है यहां पर कोई सी भी Light आपको दूसरी Select कर लेनी है ठीक है हम यहां पर यह वाली Light लाइट शो होगी ठीक है तो यहाँ पर आपको जो ना बैक पेच परना है और यहाँ पर आपको notification apps इस उप्शन के ठीक उपर आपको notification apps दे रहskin है जो टैप करना है और यहाँ पर आपको जो आपको All app के सामशने बटन को on कर लेना है जिससे किसी आप का नोटफिकिशन आएगा ना तो आपके मॉइल फोन पर इस तरह की से लाइट आपकी शो होगी ठीक है तो यह सेटिंग जो आप इस तरह की से यूज़ कर सकते हैं एम्बेंट लाइफ लाइट एफेक्ट सेटिंग को ठीक है